नमस्कार दोस्तों, dhsingh YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे कि एक induction के बारे में, जो आप लोगों के सामने हमने खोल के रखा है, इसके अंदर के part के बारे में, इसमें क्या-क्या लगा होता है, कैसे हीट होता है, ये सारी jankariyan इस video के माध्यम से हम लोग जानेंगे। तो video के लास्ट तक आप बने रहिए। video अच्छा लगे तो लाइक करिए और शेयर करिए। तो देखिए, हम आप लोगों के सामने induction को खोल कर रख दिया है। इसमें आपको दिखाई दे रहा हो एक, एक जो ये हम दिखा रहे हैं आपको, ये हमारा ग्लास है। इसका ग्लास जो ये अंदर के part को जब हीट करता है, इसी ग्लास के माध्यम से हमारा टेम्परेचर बन पाता है, जो हमारा भोजन बनाने के पकाने में काम देता है। ये हमारा induction खोलने का एक उद्देश्य था, यही हमारा केबल डैमेज थी, जिसके कारण हमारा induction चल नहीं पा रहा था। और इसको हम लोग सोचे कि आपको video के माध्यम से आपको बता दिया जाए इसके अंदर के part के बारे में, अंदर में क्या लगा होता है और कैसे होता है और क्या-क्या कैसे हीट होता है, इस, इसको cooling कैसे किया जाता है, ये सारी jankariyan इस video में आपको मिलेगा। देखिए, ये कॉइल्स बनी हुई हैं, पतले पतले सुराख से गोली गोली से बने हुए हैं, गोल गोल से। ये देखिए, यही कॉइल्स हमारे induction को हीट करता है। जब ये हीट होता है तो ये ग्लास के माध्यम से हमारे जो इस पे बर्तन को रखा गया होता है उसको ये हीट करता है, जो भोजन पकाने में मदद करता है। और देखिए, पलट करके हम आपको दिखा दे रहे हैं इसके दूसरे part को। ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं इसको हम मास्फेट कहते हैं। ये आईसी है, इसको नहीं, सॉरी, ये रिले कहते हैं। एक कंडक्टर है, ये जो अभी उंगली रखे हैं एक कंडक्टर है। इसके बारे में हमें नहीं पता है इसको क्या बोला जाता है, आप लोग जान लीजिएगा। इसमें दो रिले लगे हैं, एक कंडक्टर और एक मास्फेट लगा है। इसी के माध्यम से हमारा जो induction चूल्हा होता है, इसी के माध्यम से ये गर्म होता है। ये जो कॉइल हमारी दिखाई दे रही है आपके सामने रेड कलर की, इसी के माध्यम से ये हीट होता है, जिसके कारण से ये देखिए, ये मुख्य चीज़ ये है, हमारा फैन है। इसी का टेम्परेचर इसका जो होता है, जब ज़्यादा हीट हो जाता है, हमारा induction ख़राब ना हो, जिसके कारण से ये फैन को लगाया जाता है। ये ग्लास आपको जो बार-बार दिखाई दे रहे हैं, इसी पे हमारा बर्तन को रखा जाता है, इसी के बीच में, तभी हमारा टेम्परेचर इसको अवशोषित करता है बर्तन। इसी के माध्यम से हमारा बर्तन हीट हो जाता है। तो आप लोगों को मुझे लगता है समझ में आ गया हो। video के लास्ट तक आपको बने रहने के लिए धन्यवाद और नमस्कार। जय हिंद, जय भारत। Thanks for watching.